नमस्कार आज का टॉपिक है इरिटेबल बाउल सिंड्रोम यानि की IBS आज कल आधुनिक युग में सबसे जादा गैस्टो इंटेस्टानल ट्रेक पे पाई जाने वाली एक ऐसी समस्या जिसके रोगी की पैथलोजी और अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट लगबग लगबग नॉर्मल आती है और पेशन्ट की शिकायत रहती है कि मुझे कभी भी गैस बन जाती है कभी भी मुझे एसिट बन जाता है कभी भी मुझे लूज मोशन हो जाते है और किसी भी प्रकार की रिपोर्ट कराने पर कोई भी समस्या उसमें नहीं आती है इसलिए Modern Medical Science B और Ayurveig B इसको Lifestyle Disorder की कैटेगरी में रखता है और इसको इस समस्या को एक नाम दिया गया IBS IBS क्योंकि एक Lifestyle Disorder है इसलिए इस रोगी को अपनी Lifestyle में सुधार करना अतियावश्यक है जिसमें तीन बाते सबसे महत्पूर्ण है पहली Breakfast, Lunch और Dinner समय पर होना चाहिए दूसरा Oxidized Food यानि की Baked Food मैदे से बनी चीज़े जिनको खमीर उठाके बनाया जाता है इनका प्रियोग नहीं करना चाहिए और तीसरा Fruits का और सलाद का प्रियोग सबसे ज़ादा उसको अपने भोजन में प्रियोग करना चाहिए और साथ ही साथ Water Intake पानी का भी सही परकार से अपना प्रियोग उसको दिन में रखना चाहिए लेकिन IBS का रोगी जगे जगे जाके परिशान रहता है खाली पेट के कैपसूल खाके परिशान रहता है और उससे वविश में और भी बहुत सारी समस्य होने की संभावना बढ़ जाती है IBS की कुछ ऐसी मेडिसिन से जो IBS में आपको काफी सहयोग प्रदान करेंगी एक टैबलेट कुटजगनवटी और एक टैबलेट चित्रकादिवटी ये भोजन के बाद लेने से काफी आपको IBS में लाब मिलता है और IBS के जितने भी संबंदित इंपक्ट शरीर पे आते हैं जो भी प्रभाव उसके हैं उन सभी में आपको आशातीत परणाम प्राप्त होते हैं ये सभी आउश्दियां किसी भी आईरवेदिक मेडिकल स्टोर पर उपलब्द हैं आप कहीं भी इनको आसानी से ले सकते हैं और ऑनलाइन भी आप इनको कर्चेस कर सकते हैं IBS एक बहुत ही जटिल रोग है इसलिए इसको ठीक करने के लिए आप आईरवेदिक के चरण में जाएं और आईरवेदिक ही इसको पूरी तरीके से समाप्त कर सकता है धन्यवाद